दोस्तों, मकर संक्रांती के दिन चुपचाप गाय को खिला दें। यह एक छोटी सी चीज उससे पहले दोस्तों जान लेते हैं। मकर संक्रांती के बारे में सूर्य जब एक राश्य से दूसरी राश्य में प्रवेश करते हैं, तो ज्योतिश में इस घटना को संक्रांती कहते है, हर महीने संक्रांती का पर्व आता है, लेकिन माग महीने में आने वाली मकर संक्रांती सबसे ज्यादा महत्यपूर्ण होती है। इस दिन सूर्य धन्यु राश्य के निकल निकलकर मकर राश्य में प्रवेश करता है, मकर संक्रांती से ही सूर्य होते हैं, आये जानते हैं साल दो हजार चौबीस में। मकर संक्रांती कब है स्नान दान मुहूर्त महत्व डौट साल दो हजार चौबीस में मकर संक्रांती 15 जनवरी दो हजार चौबीस को मनाई जाएगी इस दिन पवित्र नदी में स्नान के बाद सूर्य पूजा करने वालों को आरोग्य धन सुख सम्रिध्धी और अक्षय पुन् स्नु राशी से निकल कर मकर राशी में प्रवेश करेंगे मकर संक्रांती के दिन सूर्य अपने पुत्र शनी की राशी मकर में प्रवेश करते हैं मानिता है कि मकर संक्रांती के दिन पानी में काला तिल और गंगा जल मिलाकर स्नान करने से कुंडली के ग्रह दोश दूर होते सूर्य और शनी दोनों की कृपा मिलती है, मकर संक्रांती के दिन से सूर्य उत्तर दिशा की ओर गति करते हैं, इस अवधि में सूर्य का तेज अधिक होता है। अधिक होता है, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मकर संक्रांती के दिन स्वर्ग का दर्वाजा खुल जाता है। आप धन्वान ना बने तो मुझे बताना दोस्तों, बस जो उपाय आपको बताया जाए, वह उपाय कर लेना चलिये, जानते हैं। 15 जन्वरी मकर संक्रांती दिन चुपचाप गाय को खिला दें। एक छोटी सी चीज, रोडपती भी होंगे, करोडपती मिलेंगे, सभी संकट और कष्टों से मुक्ति मृत्युदंड, पित्र दोश तुरंत होगा, खत्म, पूरे साल आपके भरे रहेंगे, अन्धन के भंडार, यूं कहें कि आपकी साथ पुष्टे तक करेंगे, रुपय सुख आपके कदम चूमेगी, यदि आप यह एक छोटी और खास चीज, चुपचाप गाय को खिला देते हैं, तो ततकाल गरीबी आपके जीवन से खत्म हो जाएगी, यूं कहें, व्यक्ति रंग से राजा बन जाता है, और तैंतीस कोटी देवी देवताओं को धारन करने वाली गौ माता की भी कृपा व्यक्ति पर अजीवन बरस्ती है, व्यक्ति के घर में कभी भी अन्धन वस्त्र कमी नहीं होती है, धन के भंडार व्यक्ति के घर में भरे रहते हैं, व्यक्ति के जीवन से ततकाल गरीबी खत्म हो जाती है, तो दोस्तों, कौन-कौन से वे गा जो भी जीवन के दुख दर्द संकट कश्ट है वह सभी दूर हो जाएंगे। जीवन के जो भी दुख दर्द संकट है या काम्याबी होने में कोई बाधाएं आ रही हैं। आपके घर में भरे रहेंगे। अन्धनवस्त्र कभी कमी नहीं होगी आपके घर में। तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा देख कर जाना यदि आप चाहते हैं आप और आपके परिवार पर सदैव गौ माता की कृपा से, आपके पितरों की क्रिपा से, देवी देवताओं की कृपा से। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देख कर जाना बहुत ही फायदेमंद। वीडियो है पूरे 500 सालों के बाद ऐसे दुरलब संयोग है तो पूरा वीडियो देख कर जाना यदि आप लाब हासिल करना चाहते हैं और साथ पीडियों तक कभी कोई किसी तरह की कमी ना हो ये फल चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देख कर जाना बहुत ही लाप्रद वीडियो है आपके लिए दोस्तों वीडियो को आगे शुरू करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं चैनल दा शास्त्र टिप्स की इस वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जैगौ माता जरूर लिख देना जिससे माता की कृपा आपके और आप सुख संपत्ती की प्राप्ति कर सके तो शेर करना न भूलें इस वीडियो को जिससे और लोगों का भी भला हो आपको बता दें इस दिन तीर्थ स्नान करना बहुत ही फलदाई समझा गया है यदि कहीं तीर्थ स्थान पर पवित्र नदी में स्नान करना संभव ना हो तो अपने घर के पूजा स्थान को साफ कर वहां पूजा पाठ करें आप और पित्रों के निमित्त तरपन पिंड दान तो आपसे बने अन धन वस्त्र दान जरूर करें और 15 जन्वरी मकर संकरांती के दिन दान करने से सभी मनोकामनाय पूर्ण हो जाती है 15 जन्वरी मकर संकरांती के दिन विशेशकर पूरवजों की पूजन के लिए बहुत ही शुब फलदाई समझा गया है मकर संकरांती के दिन पिंड दान करने से पूरवजों की आत्मा को शांती मिलती है और उनको मोक्ष मिलता है और आपको बता दें इस बार जो इस दिन पित्र पूजा के साथ साथ हनुमान जी मंगल देवता और भगवान शनीदेव की भी पूजा जरूर करनी चाहिए आपको बता दें कि इस दिन यदि आप हनुमान जी और मंगल देवता भगवान शनी देव की पूजा करते हैं तो मंगल का ग्रह जनित दोश भी दूर हो जाता है व्यक्ति के जीवन में धन सुक संपत्ति की प्राप्ति हो जाती है समस्त मनो कामना व्यक्ति की पूर्ण हो जाती है और दोस्तों साथ ही साथ अब बात करें आपको उस दिन मतलब यह जो मकर संक्रांती के दिन है, इस दिन आपको एक उपाय तो जरूर करना है, गाय का उपाय बताने से पहले एक उपाय आपको बता दें, इस उपाय को जरूर करें, क्या करें कि शाम के समय पीपल के पेड़ के नीचे आपको सरसों का च फिर देखिए कैसे चमतकार आपके जीवन में होता है, शाम के समय जलाकर उसे छोड़े, मनोकामना मांगकर, दोस्तों, 21 दिनों के अंदर आपकी वह मनोकामना पूर्ण ना हो जाए, तो हमें बता देना, बहुत ही प्रभावशाली उपाय बताया, मैंने आपको बहुत ही उस दिन मतलब गाय से जुड़े उपाय, जिन्हें करने से व्यक्ति को साथ पीडियों तक बैंक बैलेंस की कमी नहीं होती, दुख दर्द संकट कष्ट दूर हो जाते हैं, और सभी सुख व्यक्ति के कदमों में आ जाते हैं, कदम चूमती है, सभी सुख और घर में धन के भ गाय से जुड़े उपाय है, प्रभावशाली चमतकारिक उपाय है, जो कि आपकी किस्मत को चमका देंगे, मकर संक्रांती से आपको लाब शुरू करते हैं, दोस्तों सनातन परंपरा में गाय गंगा और गायत्री का बहुत ज्यादा धार्मिक महत्व है, मान्यता है कि गौ गौ माता के शरीर पर 33 कोटी देवी देवताओं का वास होता है, गौ माता की पूजा करने वाले जातक पर इन सभी देवी देवताओं की कृपा बरस्ती है, गौ सेवा से ना सिर्फ इस जन्म के बलकि पूर्व के भी दोश दूर हो जाते हैं, गाय से हासिल पंच गव्य का उप्योग जरूर शामिल करें, क्योंकि पंचम गव्य के बिना कोई भी पूजा पाठ और हवन सफल नहीं होता, या दोस्तों, गौ कृपा पाने के लिए प्रतिदिन सप्ताह अथ्वा महीने में परिवार समेत एक बार गौश आला जाने का नियम जरूर बनाएं, और वहा दोशों का निदान हो जाता है, गर्मियों में गौ माता को पानी पिलाए और सर्दी में गौ माता को गुड जरूर खिलाएं, ध्यान रखें कि गर्मियों में गाय को गुधिया, अनेक देवी देवताओं को अपने शरीर पर धारन करने वाली गौ माता से जुड़े कई और गाय अपने बचडे को दूध पिलाती सामने आ जाए, तो निश्चित रूप से जिस यात्रा के लिए आप निकले हैं, वह यात्रा आप जरूर ही सफल होगी, और वह जिसके लिए आप निकले हैं, वह जरूर ही पूर्ण होगा। गाय को राष्ट्रिय पशु बनाए जाने और इन्हें मौलिक अधिकार दिये जाने की बात हो रही है, तो सवाल उठता है, गाय संस्कृती का अहम हिस्सा है, तब भी गाय के साथ लोग खराब व्यवहार कैसे कर लेते हैं, गाय दर-दर भटकती रहती है, भरपेट इन्हें चारा तक लोग नहीं देते, गाय जब तक दूध देती रहती है, तो उनकी सेवा होती है, और जैसे ही दूध देना बंद कर देती है, तो लोग इन्हें उनकी किस्मत पर छोड़ देते हैं, सडकों पर और गलियों में भटकने के लिए ऐसे में गोवंश जीवों को कोई ड शास्त्रों में क्या कहा गया है, गाय के साथ आपको कैसा व्यवहार करना चाहिए दोस्तों, गाय को कभी भी मारना पीटना नहीं चाहिए, शास्त्रों में गाय को माता का दर्जा दिया गया है, गाय को मारने वाला, माता को मारने पीटने वाले के समान, पाप का भागिदा समझा जाता है नरक लोक में वर्षों तक कष्ट भोगना पड़ता है अगले जन्म पशुयोनी में मिलता है कथा है कि गौतम मुनी ने गलती से गाय को डंडा मार दिया था जिससे गाय की मृत्यू हो गई थी और इस पाप से मुक्ति के लिए इन्हें वर्षों तक तपस्या क करनी पड़ी भगवान श्री कृष्ण जी ने बैल स्वरूप में आय व्रिधा श्रम का वध कर दिया था जिससे मुक्ति के लिए भगवान श्री कृष्ण को संपूर्ण तीर्थों को एक कुंड में बुलाना पड़ा और इस कुंड में सनान से वह पाप मुक्त हो गए थे दोस्तों साथ ही साथ पानी पी रही गाय को भगाते हैं वे घोर पाप के भागी बनकर नरक भोगते हैं ऐसा पुराणों में बताया गया है जबकि जो लोग गाय के लिए प्याव और चार बनवाते हैं वह माह भाग्यवान होते हैं ऐसे लोग घोर पाप से मुक्त होकर परग पा जाते हैं और बड़े ही धनवान कुल में जन्म लेकर सुख भोगते हैं और साथ ही साथ आराम कर रही गाय को कश्ट देकर कभी भी उठाना नहीं चाहिए। मनुष्य पाप का भागी बनता है और अगले जन्म में उसे दर-दर भटकना पड़ता है और साथ ही साथ शास्त्रों में बताया गया है कि गाय का दूध उसके बचडे के लिए होता है। साथ ही साथ शास्त्रों में कहा गया है कि गोवंश मतलब गाय और बैल के पीट पर नहीं बैटना चाहिए। इनकी पीट पर बैठने से महापाप लगता है। ऐसे लोगों को नरक की यातना भोगनी पड़ती है। एक मात्र देव के अंश के उत्पन्न नंदी ही गोवंशिय है जिस पर स्वयम महादेव और महादेवी सवारी करती है। क्योंकि नंदी ने स्वयम अपनी इच्छा से महादेवी की सवारी बनना स्वीकार किया था। और साथ ही साथ शास्त्रों में गाय के दान को बहुत ही महत्व दिया गया है। परंतु ऐसी गाय का दान कभी नहीं करना चाहिए, जो बूढ़ी और बीमार हो, कठोप निशद में नचिकेता की कथा भी इस संदर्भ में है, कि जिस नचिकेता ने पिता द्वारा बूढ़ी गाय को दान करने पर आपत्ती जताई थी, दूध देने वाली और बच्छडे जो लोग गाय का दान करते हैं, वह महान पुन्य को हासिल करके स्वर्ग में स्थान पाते हैं। यदि पित्रदोश हो तो गाय को प्रति दिन या किसी भी एकादशी को या किसी पूर्णिमा के दिन अमावस्या या किसी भी खास दिन पर रोटी गुड चारा खिलाने से। और से जाने देना चाहिए। आपकी यात्रा जरूर ही सफल होगी और जिस घर में गाय होती है उसमें वास्तुदोश स्वतही खत्म हो जाता है। और साथ ही साथ आपको बता दें कि गाय को आप भी रोटी बनाएं। प्रति दिन ताजी रोटी ही बनाएं। गाय को अगर बासी रोटी ना दें। इससे घर में नकारात्मक उर्जा वास करती है और जो भी काम आपके बनने वाले होंगे वह काम भी आपके बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। इससे आपके घर में हमेशा दर्द देवता का वास रहेगा और आप जिस भी काम को करेंगे उस काम में सफलता ही हाथ लगेगी, इसलिए कोशिश करें, गाय को रोजाना ताजी रोटी बना कर खिलाएं, और रोटी को बिलकुल ना रखें, बासी रोटी गाय को ना दें, और साथ ही साथ सड़ी गली चीजें गाय को नहीं खिलानी चाहिए, घर में कोई फल है, कोई सबजी है, सड तो लोग क्या करते हैं गाय को देते हैं नहीं ऐसा करने से यदी आप गाय को खिलाते हैं तो आप पाप के भागी बन जाते हैं। आप बिल्कुल सड़ी गली चीजें गाय को न खिलाएं और साथ ही साथ मकर संक्रान्ती पर आठे की ग्यारह लोहियां बनाकर उनके उपर हल्दी लगाएं इसके बाद गाय को खिलाएं हर एक लोही को खिलाते समय गाय के सिंगों वाल आपके जीवन में खुशियां ही खुशियां होंगी और एक बार मकर संक्रान्ती पर आप साथ बार गाय की परिक्रमा भी कर लें तो आपके समस्त काम होंगे और मकर संकरांती पर साथ ही साथ आप गाय को जब भी रोटी दे, रोटी पर या तो आप थोड़ी हल्दी लगा लें या थोड़ा गुड रख लें, अगर गुड ना हो तो आप थोड़ा घी रख सकते हैं दोस्तों, गाय को कभी भी सुखी रोट ना खिलाएं, सुखी का मतलब गाय को रोटी खिलाएं, उस पर कुछ न कुछ रख कर खिलाएं, हल्दी रख लें, गुड रख लें, मिश्री घी या जो भी रख लें मतलब खाली नहीं खिलानी हैं, इतना करने मात्र से आपके जीवन के सभी दुख दर्द समाप्त हो ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेर करें, धन्यवाद